आज मैं आपको बताऊंगी कोई चिकन बिर्यानी की तरह से बनाते हैं उसके लिए आप इंग्रीडियन्स नोट कर लीजिए 1 kg चिकक, 4 medium-sized onion sliced, 5 small pieces of cinnamon, 4 black pepper, 5 green cardamom, 5 cloves, 1 bay leaf, 1 cup cooking oil, 1.5 tsp ground fennel seeds, 1 tbsp cumin seeds, 1 tbsp ginger garlic paste, 2 pinch of yellow food color, 1.5 kg basmati rice before cooking rice, 15 minutes के लिए पानी में सोप करके रख देंगे, पाइल को गरम करके हम उसके अंदर यह प्यास डाल देंगे, और इसको लाइक ब्राउं हम इसको प्यास करेंगे, प्यास को ब्राउं करने के बाद अब इसके अंदर हम यह चिकन डाल देंगे, असके नदर का बेंग बेंगे अच्छे से बूलने के बाद इसके अंदर हम बन ब्लास ओक वाटर डाल देंगे, और इसे मिक्स कर लेंगे, अब डखकन डखकर इसको मुकमर गला लेंगे, दिखिए चिकन गल चुका है और वाटर भी इसका ड्राय हो गया, इस स्टेश पर मैं चावर को गलाने का पहले पानी डाल दूएंगी, और यह भीगे हुए राइस डाल दूँगी, अब चावर को मिक्स करने के बाद में इसके अंदर यह तिस्यू भी सॉंक्स जो मैंने पहले से आपको बताई थी वह इस स्टेश पर डाल दूँगी, और स्वारी मैं आपको नमक बताना भूल रही थी, टू टेवल स्पून नमक भी डाल दूँगी, आप अपने यह साफ से भी डाल सकते, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, अब इसका डखकन डखकर मैं इसको उसकल तक पकाऊंगी, जब तक इसका पानी अच्छे से ड्राय ना हो जाए, तवे को पतीले के नीचे रख दिया है, जरदे को रंग को थोड़ा सा पानी में गोल कर इस तरह से डाल दूँगी, डखकन को गीले जस्तर खान से लबेट कर रख दूँगी, लास्ट लो फिलेम पर पांच मिनट का दम लगा दूँगी, फिर डिश आउट कर लूँगी, देखिए नाजीन, क्विक चिखन बिर्यानी अम उकमल तोर पर तयार हो गई है, यह नहाज जाइकदार होती है, आप इसे ज़रू ठ्राइ कीजिएगा, प्लीज लाइक माई वीडियोज और सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चैनल, थैंक्स फर वाचिंगी, ज़रूप प्लीज यूब दोर झाल, झाल झाल